हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? बीए बीकॉम economics में ये वाला टॉपिक आगम वक्र revenue curve बहुत ज़्यादा पूछा जाता है लॉन्ग में या शॉर्ट में कि आगम की प्रमुख अवधारणाओं को स्पष्ट कीजिए। तो आज की इस क्लास में हम आगम की अवधारणाओं को पढ़ेंगे, ठीक है। आगम वक्र यानी कि इंग्लिश में इसको बोलते हैं revenue curve. क्या है आगम? आगम का मतलब होता है आने वाला, that is इसको दूसरे अर्थ में हम कह सकते हैं आगम वक्र यानी कि आय वक्र, ठीक है, that means income. उत्पादन में क्या होता है, उत्पादन प्रक्रिया में अगर हम कुछ भी बेच रहे हैं तो बेचने के बदले में जो भी राशि की प्राप्ति होती है उस राशि को हम अपने आय के नाम से जानते हैं और यही आय को हम आगम के नाम से जानते हैं, ठीक है। तो आगम का अर्थ क्या होता है, अगर इसके सिंपल अर्थ की बात करते हैं तो आगम का अभिप्राय उस राशि सेल्स या प्रोसीड्स से है जिससे फर्म अपना उत्पाद बेचकर प्राप्त करती है, ठीक है। मतलब आपके पास उत्पादन के लिए जितनी भी इकाइयां हैं उन सबको आप बेच रहे हैं और बेचने के बदले में आपको जो कुछ भी मिलता है उसे हम क्या कहते हैं, आगम कहते हैं। प्रोफेसर डूले ने इसको एक्सप्लेन किया है कि एक फर्म का आगम उसकी बिक्री, प्राप्ति या वस्तु की बिक्री से मिलने वाली मौद्रिक प्राप्तियां हैं, ठीक है। कोई भी फर्म अपने उत्पादों को बेचने के लिए ही बनाता है, तो बेचकर उसको कुछ भी मिल रहा है, जो कुछ भी मिल रहा है, जो चाहे मौद्रिक प्राप्तियां होनी चाहिए, मुद्रा के रूप में उसको मिलता है बेसिकली, तो उसे हम उसका आगम कहते हैं, ठीक है। समझ में आ गया ना रेवेन्यू क्या होता है। रेवेन्यू का मतलब ही होता है जो भी ध्यान में ये रखना है आपको बस कि जो आगम होता है वो व्यवसाय का वास्तविक लाभ नहीं होता है, वो टोटल राशि होता है जो बदले में मिलता है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जो कुछ भी मान लीजिए किसी ने कोई वस्तु, मतलब बिस्कुट का एक पैकेट है, उस पैकेट को कोई दुकानदार ने अगर दस रुपए में बेचा है तो दस रुपये उसका लाभ नहीं है, क्योंकि ये बिक्री की कुल राशि है। इस राशि में दुकानदार का लागत भी जुड़ा कि बिस्किट के पैकेट को वो खरीद के लेके आया होगा ना, तो बिस्किट का पैकेट को खरीद के जब लेके आया थोक मूल्य में उसको आठ रुपए का मिला है, तो आठ रुपए निकाल दिया जाए तो उसको एक्चुअल में लाभ कितना हो रहा है, दो। और इसी लाभ की प्राप्ति के लिए ही एक उत्पादक उत्पादन प्रक्रिया को पूर्ण करता है। That means firm का एक उद्देश्य होता है, प्रत्येक फर्म का उद्देश्य ये होता है कि अधिकतम लाभ अर्जित किया जाए, और अधिकतम लाभ मतलब विक्रय राशि और उत्पादन लागत के अंतर को लाभ कहते हैं। जैसे ये विक्रय राशि है, ये लागत है, इन दोनों के बीच का अंतर दो रुपए आया, इसी दो रुपए को हम क्या बोलेंगे, लाभ कहेंगे। इसका फार्मूला होता है छोटा सा कि लाभ बराबर आगम माइनस लागत, ठीक है। अब आगम की अवधारणाओं के बारे में एग्जाम में पूछा जाता है तो कॉन्सेप्ट ऑफ रेवेन्यू, जो कॉन्सेप्ट होता है ना वो तीन होते हैं, कुल आगम, औसत आगम और सीमांत आगम।
टोटल रेवेन्यू शॉर्टकट में इसको टी आर बोलते हैं, एवरेज रेवेन्यू शॉर्टकट में इसको ए आर बोलते हैं और मार्जिनल रेवेन्यू शॉर्टकट में इसको एम आर बोलते हैं। ठीक है, सीमांत, औसत और कुल आगम। अब इनको भी विस्तार से जानना है क्योंकि आपके एग्जाम में इसी के बारे में ज़्यादा पूछा जाता है कि आगम के अवधारणाओं को उदाहरण या चित्र के सहित स्पष्ट कीजिए। चलिए अब इसको, अब कभी कभी इसके बीच में संबंध भी पूछा जाता है, तो लगातार बने रहिए ना लास्ट तक। इसके आगम के बीच में संबंध, विभिन्न आगम जैसे औसत आगम, कुल आगम में क्या संबंध है, कुल आगम सीमांत आगम में क्या संबंध है, ये संबंध भी पूछा जाता है, तो इसके संबंध को भी पढ़ेंगे। बस लास्ट तक बने रहना है। और बस एक रिक्वेस्ट है आपसे, ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के बीच में क्लास को शेयर कर दीजिए ताकि उनको पता चले कि बी कॉम बी ए की जो Economics है इजी लैंग्वेज में the Nakul economics guru यानी कि नकुल सर पढ़ाते हैं। ठीक है, चले आगे अगर बढ़ते हैं तो क्या करना है हमें, कुल आगम के बारे में पहले जाना। कुल आगम, कुल आगम का मतलब होता है जो भी आगम की राशि प्राप्त हो रही है आपको उनका टोटल, यानी कि आपके पास उत्पादन के लिए जितने भी इकाइयाँ हैं, आप उत्पादन के लिए आपके पास जितने भी वस्तुएँ रखी होती हैं, जब सबको बेच देते हैं, सबको बेचने के बाद आपको जो भी राशि मिलती है, जब सबको टोटल करेंगे तो उस राशि को हम कुल आगम के नाम से जानते हैं। इसी को प्रोफेसर डूले ने एक्सप्लेन किया है, कुल आय एक फर्म द्वारा प्राप्त सब बिक्री राशि प्राप्तियों तथा आय का जोड़ है। ठीक है, देखिए यहाँ पर फार्म लिखा गया है, एक्चुअली में फार्म नहीं होता है, बाय मिस्टेक हुआ है, फर्म होता है, अब सही हो गया। ठीक है, अब इसको इजी सा फार्मूला लिखा सकते हैं कि कुल आगम कैसे, कुल आगम बराबर होता है वस्तु की जितनी भी इकाइयां आप बेच रहे हैं और उस बिक्री की इकाइयों का जो प्रति इकाई कीमत कितना है, यानी कि उसकी कीमत और उसकी मात्रा को अगर मल्टीप्लाई कर देते हैं तो हमें कुल आगम की प्राप्ति होती है। उदाहरण अगर एग्जाम्पल लेंगे, मान लीजिए एक विक्रेता के पास बेचने के लिए कितनी इकाइयां हैं, सौ इकाइयां हैं, ठीक है, और उसकी प्रति इकाई कीमत कितनी है, रुपीज फाइव। इसका मतलब होता है सौ इकाई मल्टीप्लाई बाय रुपीज फाइव, उसको कितनी राशि की प्राप्ति होगी, उसको प्राप्ति होगी पाँच सौ रुपए की कुल आगम है। ऐसे में मानते हैं उत्पादन की विभिन्न इकाइयां और उसकी प्रति इकाई कीमत, जब दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तब हमें जो है कुल आगम की प्राप्ति होगी। ये हो गया इकाई एक दो तीन चार, और प्रति इकाई कीमत भी हमारी क्या होती है, धीरे धीरे हम ज़्यादा इकाई बेचना चाहते हैं तो कम करना चाहते हैं, तो निकालिए दस एकम दस, आठ दूनी सोलह, छः तिया अठारह, चार चौके सोलह। तो ये जो है हमारा ये जो है उत्पादन की मात्रा है और ये वस्तु की प्रति इकाई कीमत है। अब इन दोनों को हमने मल्टीप्लाई कर दिया तो क्या मिल गया, कुल आगम मिल गया। समझ में आ गया। कुल आगम के अगर ग्राफ बनाने चाहे तो ग्राफ कुछ इस तरह से बनता है, ये धीरे धीरे पहले ऊपर की ओर बढ़ता हुआ होता है लाइक this, और फिर एक टाइम जाएगा फिर धीरे से ये नीचे गिरने की होगा, और ये इस तरह से बनता है आगम वक्र। ठीक है, देखिए यहाँ पर देखिए ये बढ़ रहा है और यहाँ पर जाके ये क्या हो रहा है, कम हो गया, क्योंकि हमेशा आप लाभ नहीं ले सकते। एक समय ऐसा आएगा कि आपको मिलने वाला लाभ कम हो जाता है क्योंकि लागत में वृद्धि हो जाती है, अल्पकाल में ऐसा होता है। ठीक है, अब नेक्स्ट पॉइंट क्या है, औसत आगम, एवरेज रेवेन्यू, शॉर्टकट में क्या बोलते हैं इसको, ए आर बोलते हैं। ठीक है, किसी उत्पादक की कुल आगम में वस्तु की संख्या से भाग देकर जो भागफल आता है उसे औसत आगम कहते हैं। मतलब आपने वस्तु की सभी इकाइयों को बेचकर जो भी राशि अर्न किया, जो भी आगम की प्राप्ति हुई, उस कुल आगम को जितनी इकाइयां बेची है आपने उससे क्या करना है, भाग करना है। तो भाग करके जो भी राशि प्राप्त होती है उसी को हम औसत आगम के नाम से जानते हैं। इसी चीज को प्रोफेसर मैकोनल ने एक्सप्लेन किया है कि किसी वस्तु की बिक्री से प्राप्त होने वाली प्रति इकाई आय औसत आय कहते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि औसत आगम अगर प्रति इकाई वस्तु की बिक्री से प्राप्त होने वाली आय है तो ऐसे में प्रति इकाई कीमत को ही औसत आगम के नाम से जानते हैं। किसी वस्तु की जो कीमत है एक्चुअली में वही औसत आगम है। कैसे मैं अभी समझाता हूँ। अब औसत आगम निकालने का जो फार्मूला हम एक्चुअली यूज करते हैं वो है कुल आगम डिवाइडेड बाय बिक्री की मात्रा, शॉर्टकट में टोटल रेवेन्यू डिवाइडेड बाय क्यू इसका है। अब अभी मैंने थोड़ी देर पहले टेबल बनाया था कि ये हो गया आपका वस्तु की मात्रा, ठीक है, ये है प्रति इकाई कीमत, और इससे निकल के आया कुल आगम, और कुल आगम से हमें निकालना है औसत आगम। बिक्री का इकाइयाँ एक दो तीन चार, वस्तु की कीमतें दस आठ छः चार, आई कितनी दस, आठ दूनी सोलह, छः तीन अठारह और चार चौको सोलह। ठीक है, अब क्या करना है, ए आर, ए आर का फॉर्मूला क्या होता है, मैंने टी आर यानी कि कुल आगम को बिक्री की इकाइयों से भाग करना है। दस को एक से भाग करेंगे दस आएगा, सोलह को दो से भाग करेंगे आठ आएगा, अठारह को तीन से भाग करेंगे छः आएगा, सोलह को चार से भाग करेंगे चार। हमेशा ध्यान रखना कि प्रति इकाई कीमत और औसत आगम एक ही चीज है, आपको इसमें कोई डाउट नहीं होना चाहिए। ठीक है, अब इसका जो ग्राफ बनाएंगे ये बेसिकली ऊपर से नीचे की गिरता हुआ फिर बढ़ता हुआ होता है, इस तरह से इसका ग्राफ बनता है, ठीक है, किसका, औसत आगम का। नेक्स्ट, सीमांत आगम। सीमांत शब्द का अर्थ मैंने कई बार आपको बताया हुआ है, लगातार ये वर्ड आता रहता है। सीमांत का मतलब होता है एक अतिरिक्त, एक अतिरिक्त मतलब कितना हुआ कि आपके पास जो इकाइयां आप बेच रहे हैं उसका एक कम या एक ज़्यादा इकाइयों में अगर परिवर्तन होता है तो इससे आपकी कुल आगम में भी परिवर्तन होता है। कहने का मतलब होता है उत्पादन की एक अतिरिक्त इकाई बेचने से जितना आप बेच रहे थे उससे एक ज़्यादा बेचते हैं तो उससे कुल आगम में जो वृद्धि होती है उस वृद्धि की मात्रा को हम सीमांत आगम कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल, पहले एक वस्तु को बेच रहे थे, आपको कितनी, कितना रुप-, एक वस्तु को बेचने, क्वांटिटी बेचने से आपका जो कुल आगम था वो कितना था, दस रुपये था। अब क्वांटिटी दो बेच रहे हैं तो आपका कितना हो रहा है, सोलह रुपये। एक से दस, दो से सोलह, इसका मतलब ये हुआ दूसरे वाले से आपको केवल कितना रुपए प्राप्त हुआ, केवल छः रुपये प्राप्त हुआ। तो ये इसका मतलब होता है एक अतिरिक्त इकाई के बढ़ने से कुल आगम में जो भी परिवर्तन होगा उसी को सीमांत आगम कहते हैं। प्रोफेसर फर्गुसन ने कहा एक फर्म के द्वारा अपने उत्पादन की एक अतिरिक्त इकाई, सॉरी, एक इकाई कम या अधिक बेचने से कुल आगम में जो अंतर आता है उसे सीमांत आगम कहते हैं। फार्मूला इसका दो तरीके से लिख सकते हैं कि कुल आगम में होने वाला परिवर्तन को वस्तु की मात्रा में होने वाले परिवर्तन से भाग कर देंगे, या फिर दूसरा फार्मूला होता है M R equal to T R N minus T R N minus one. ये सबसे ज़्यादा उपयोगी फार्मूला है, कैसे समझिएगा। सेम वही फार्मूला लेते हैं, वस्तु की इकाइयाँ होगी एक दो तीन चार, ठीक है, प्रति इकाई कीमत लेने की जरूरत नहीं है, डायरेक्ट हम कुल आगम लेते हैं, दैट इज दस सोलह छः तीन अठारह चार चौके सोलह, ये हो गया। अब हमें निकालना है एम आर। दो तरीका है कि अंतरों को भाग करें या फिर दूसरा तरीका ये वाला formula T R N, T R मतलब जिस इकाई का सीमांत आगम निकालना है उस इकाई से ठीक ऊपर वाला टी आर माइनस कर दें। पहले इकाई के ऊपर कुछ है नहीं है, दस के ऊपर कुछ नहीं है तो एम आर दस हो जाएगा। दूसरी इकाई में टी आर कितना है सोलह, सोलह के ऊपर दस है, माइनस कर दीजिए कितना आ जाएगा छः। फिर अठारह में से सोलह माइनस कर देंगे दो, सोलह में से अठारह माइनस कर देंगे माइनस दो, ये हो गया सीमांत आगम। सीमांत आगम माइनस में जा सकता है, इसलिए सीमांत आगम वक्र कुछ इस तरह से बनता है। जहां सीमांत आगम माइनस में हो गया इसका मतलब ये आपका मैक्सिमम पॉइंट है जहां पर आप अधिकतम लाभ ले सकते हैं। इस, इस पॉइंट के बाहर आप जाते हैं तो आपको क्या हो जाएगा, घाटा होगा, लॉस होगा। इसके बाहर आप उत्पादन की मात्रा की बिक्री नहीं कर सकते, ठीक है। ये पूरा कॉन्सेप्ट था, समझना है आपको। इसके बाद हमें इन तीनों को अगर समझना है, इसके बीच का कुल आगम, औसत आगम और सीमांत आगम को एक साथ देखिए यहाँ पर दिया हुआ है किसान ने बढ़िया उदाहरण के साथ। ये है वस्तु की मात्रा, बिक्री की मात्रा।
कीमत, वस्तु की प्रति इकाई कीमत, ये कुल आगम दोनों को मल्टीप्लाई करके निकालते हैं कि दस कम दस, आठ दूनी सोलह, सात तीन इक्कीस, छः चौक चौबीस, पाँच पंच पच्चीस और छः छक चौबीस आगे, ठीक है। औसत आगम, औसत आगम का फार्मूला क्या बताया था? औसत आगम फार्मूला बताया था मैंने T R divided by Q. दस को एक से भाग करेंगे, ये औसत आगम आ गया। और सीमांत आगम का फार्मूला क्या बताया था मैंने? T R N minus T R N minus one, N की दस के ऊपर कुछ नहीं है तो ये दस हो गया, सोलह में से दस माइनस कर दी, इस तरह माइनस करते करते आ गया। संबंध यहाँ पर ये देखिए, कुल आगम बढ़ता हुआ होता है, जब तक कुल आगम बढ़ रहा है तब तक सीमांत आगम हमारा क्या है, घट जरूर रहा है लेकिन धनात्मक में प्लस है। जहां पर कुल आगम हमारा माइनस कम हो रहा है वहीं पर हमारा सीमांत आगम क्या होता है, माइनस में हो जाता है। तो ये हो गया कुल आगम पॉइंट फोर पर, इसी ठीक फोर पर हमारा एम आर क्या हो रहा है, माइनस हो रहा है। तो इसका एक संबंध हम बता सकते हैं कि जब हमारा एम आर प्लस में होता है तब हमारा टी आर बढ़ रहा होता है, यानी कुल आगम। जब एम आर शून्य होता है तब ये कुल आगम अधिकतम होता है। जैसे ही सीमांत आगम में माइनस में हो जाता है तभी हमारा कुल आगम गिरने लगता है, ठीक है। इसके समझ में आ गया ना, कोई डाउट तो नहीं होना चाहिए। अब औसत आगम और सीमांत आगम के बीच में क्या पूछा जाता है ना, संबंध पूछा जाता है। औसत आगम और सीमांत आगम में संबंध को स्पष्ट कीजिए। अगर दोनों के बीच में संबंध की बात करते हैं, सबसे पहली बात, पहला संबंध, पहला पॉइंट हम क्या लिखेंगे कि औसत आगम और सीमांत आगम दोनों की ही गणना कुल आगम से होती है। देखिए औसत आगम का फार्मूला होता है कुल आगम डिवाइडेड बाय बिक्री की मात्रा, और सीमांत आगम होता है कुल आगम में परिवर्तन डिवाइडेड बाय बिक्री की मात्रा में परिवर्तन। दोनों की गणना एक ही चीज से होती है, पहला। दूसरा, यदि औसत आगम और सीमांत आगम वक्र ओ एक्स के समांतर हो, ये तब होता है जब हमारा पूर्ण प्रतियोगिता स्थिति में, पूर्ण प्रतियोगिता स्थिति में क्या होता है, औसत आगम और सीमांत आगम दोनों ही बराबर होता है, क्योंकि इस स्थिति में हमारा जो कुल आगम है उसमें एक समान दर पे वृद्धि होती है। तो ये हो जाएगा हमारा A R equal to M R, ये हो जाएगा एक्स एक्स और ये हो गया वाई जीरो। यहाँ पर आप दिखाएंगे उत्पादन की मात्रा को और यहाँ पर दिखाएंगे हम आगम को। अब इसलिए होता है क्योंकि बेसिकली हम ये हो गए उत्पादन एक दो तीन, ये हो गए उसकी कुल आगम, ये हो गया चालीस अस्सी एक सौ बीस। ऐसे में औसत आगम कितना होगा, चालीस चालीस चालीस, और सीमांत आगम कितना होगा, चालीस चालीस, सब बराबर हो जाएगा। इसलिए कुल प्रतियोगिता में, पूर्ण प्रतियोगिता स्तर में स्थिति में ध्यान में रखिएगा कि सीमांत आगम और औसत आगम पर हमेशा एक्स एक्सिस के समानांतर होता है, पैरेलल होता है, ठीक है। नेक्स्ट, यदि औसत आगम वक्र सीमांत आगम वक्र दोनों ही नीचे गिरती हुई सीधी रेखा होती है, इस तरह से बेसिकली ये स्थिति तब होती है जब अपूर्ण प्रतियोगिता होता है, ठीक है। तो ऐसे में ये वक्र हमारा ए आर होता है और ये हमारा वक्र क्या होता है, एम आर होता है, ठीक है ना। ये नीचे गिरती ही होती है और इससे ऐसा इसलिए होता है कि कभी भी अधिक मात्रा बेचने के लिए हम कीमतों को नहीं बढ़ा सकते, कि लाभ की मात्रा हमारी कम होती चली जाती है। और तीसरा ये होता है कि औसत आगम और सीमांत आगम वक्र दोनों, ये दोनों ही मूल बिंदु के ऊपर की ओर भागता हुआ नजर आता है और ये स्थिति होती है अपूर्ण प्रतियोगिता स्थिति की, यानी कि एकाधिकार प्रतियोगिता की स्थिति में, ठीक है। अब अगर पूर्ण अपूर्ण प्रतियोगिता में बाजार में आय परिवर्तित, अपूर्ण प्रतियोगिता मतलब चाहे इसमें एकाधिकार हो, अल्पाधिकार हो या फिर एकाधिकारी प्रतियोगिता हो, तीनों ही स्थिति हम कह सकते हैं, ठीक है। इसको हम अपूर्ण प्रतियोगिता की स्थिति के नाम से जानते हैं। और इस स्थिति में कोई भी फर्म, अगर ध्यान में कोई भी फर्म अगर अपनी वस्तु की ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा बेचना चाहता है तो ऐसे में उसकी कीमत को क्या करना पड़ेगा, कम करना ही पड़ेगा, ठीक है। तो अगर उसके बीच में हम संबंधों की अगर बात करते हैं, अगर हम उसके बीच में संबंध की बात करते हैं तो क्या होता है, सबसे पहले उत्पादन की वृद्धि के साथ साथ कुल आय में वृद्धि होती है, लेकिन घटती दर से वृद्धि होती है। पहला पॉइंट, आप उत्पादन को बढ़ा तो सकते हैं, ये इसमें वृद्धि तो होगी, हमारा बढ़ता तो जाए, लेकिन ये उतनी स्पीड से नहीं बढ़ेगी जितना जो नॉर्मली होता है। औसत आय हमेशा कीमत के बराबर होती है, तो पता ही है उत्पादन में वृद्धि के साथ साथ गिरती चली जाती है, क्योंकि वस्तु की कीमत को कम करेंगे तभी जाके आपकी मात्रा बढ़ेगी। सीमांत आय निरंतर गिरती चली जाती है और एक सीमा के पश्चात ये कहाँ चली जाती है, माइनस में चली जाती है, लाइक this. सीमांत आय हर उत्पादन स्तर पर औसत आय से कम होती है। औसत आय हमारा यहाँ पर हो गया, ई हो गया ए आर और ये हो गया एम आर। सीमांत आय औसत आय की अपेक्षा दुगनी गति से गिरती। सीमांत आय हमेशा जितना एवरेज में कमी होगी सीमांत आय में उससे ज़्यादा कमी होगी, ठीक है। और उसके बाद आए पूर्ण प्रतियोगिता की स्थिति में आय परिवर्तन। अगर पूर्ण प्रतियोगिता की, जैसे कि अभी थोड़ी देर पहले बताया था कि पूर्ण प्रतियोगिता की स्थिति में वस्तु की कीमत में परिवर्तन नहीं हो सकता, पॉसिबल नहीं है। जब वस्तु की कीमत में परिवर्तन नहीं होता है तो उस स्थिति में क्या होता है, वस्तु की कीमत जब परिवर्तन नहीं होता है तो औसत आय मतलब बराबर, जब औसत आय बराबर होता है तो ऐसे में सीमांत आय भी उसके बराबर होता है। ऐसे में जो एवरेज Revenue है और सीमांत Revenue है दोनों ही बराबर हो जाता है और ये एक्स एक्सिस के बिल्कुल पैरेलल चलता है, ठीक है ना। क्वांटिटी यहाँ जितना, क्वांटिटी यहाँ पर भी उतना है, ठीक है। समझ में आ गया वाला पॉइंट।
तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक था जो उसके बारे में मैंने आपको डिटेल से बताया हुआ। देखिए नोट्स भी बहुत बढ़िया शॉर्ट में आपको प्रोवाइड किया इजी लैंग्वेज में। आपको इसको पढ़ना है और इसी हिसाब से आपको एग्जाम में लिखना है, आपके नंबर कोई नहीं कर सकता, इस बात की गारंटी है। ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए ज़्यादा, और आपको जल्दी ही आपका ये पूरा कंप्लीट कोर्स देखिए प्लेलिस्ट पूरा दिया हुआ है मैंने, डिस्क्रिप्शन में जाएंगे आपको अपना ये जो व्यष्टि अर्थशास्त्र का पेपर फर्स्ट है इसका कंप्लीट कोर्स आपको मिल जाएगा, हर एक टॉपिक को। अगर इसके बावजूद भी कोई टॉपिक आपका छूट रहा है जो मैंने नहीं पढ़ाया हुआ, क्योंकि कुछ टॉपिक अभी बचे हुए हैं जो मैं आगे आने वाले दिनों में करा दूंगा, लेकिन इसके बावजूद भी ऐसा लगता है कि कोई टॉपिक आपका व्यष्टि अर्थशास्त्र में छूट रहा है बीए बी कॉम के लिए, वो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए, वो टॉपिक मैं आपका करवा दूंगा। ठीक है, तब तक के लिए बाय एंड थैंक यू.